देखें अब मैं आपको पताना चाहूँगा कि Fibonacci Series क्या होती है Fibonacci Series starting के दो टर्मस आप देखें 0 और 1 हम यहाँ पे लेती है यह starting इनी से होती है अब आप देखो कि 0 और 1 का जो sum करूँगा वो मुझे 3rd expression देगा that means 0 और 1 का जब मैं sum करूँगा तो मुझे यह 1 मिला जब इन दोनों का मैं sum करूँगा 1 और 1 तो मुझे यह 2 मिलेगा और जब इन दोनों का 1 और 2 का मैं sum करूँगा तो मुझे यहाँ पे 3rd मिलेगी तो इस तरह से चलते है जब 3 और 5 का sum करूँगा तो मुझे यहाँ पे 8 मिलेगा 5 और 8 का जब मैं sum करूँगा तो मुझे 13 मिलेगा 8 और 13 का जब मैं sum करूँगा तो मुझे 21 मिलेगा and so on तो इस तरह से Fibonacci Series चलती है और इसी क्यूप पर हमने program बनाना है तो आईए देखते हैं कैसे हम program बनाएंगे Fibonacci Series का कि अभी हमने यहाँ पर header files को declare किया है और एक void main function declare किया है आई आगे देखते हैं कैसे हमने Fibonacci Series का program बनाना है तो यहाँ पर मैं let's say starting के दो terms हैं उनको पहली as it is print कराता हूँ let's say int x is equal to 0 जो कि यहाँ से शिरुआत होती है Fibonacci Series की and int y is equal to 1 ठीक है यहाँ पर फिर मैं एक variable कुछ हम declare करते है for example let's say int r जो कि range पताएगा कि कितने number of terms चाहिए let's say हम यहाँ पर r is equal to 10 initialize कर देते हैं कि हम 10 terms तक की हमें Fibonacci Series चाहिए इसको आप scan app के दुरू user से input भी करा सकते हैं ठीक है और इसके बाद यहाँ पर एक i variable declare करता हूँ मैं integer type का जो कि हम for loop में use करेंगे और इसके बाद एक sum variable भी use करेंगे हम तो उसको भी हम यहाँ पर declare कर लेते हैं ठीक है इसके बाद मैं क्या करता हूँ कि printing करा देता हूँ x और y की 0 और 1 की ठीक है percentile d percentile d और इसके बाद x, y and semicolon इसके बाद then मैं यहाँ पर for loop चलाता हूँ for i is equal to 3 3 से इसलिए करा रहा हूँ क्योंकि starting के 2 terms जो हैं वो मैं already print करा चुका हूँ तो मुझे 3 से अब printing करानी होगी 3 से मैं अपना जो for loop है वो चालो करूँगा और i is less than is equal to r r जो हमारी यहाँ पर 10 defined की हूई है मतलब that is the range right and यहाँ पर फिर मैं करूँगा i plus plus और उसके बाद मैं यहाँ पर एक चीश करूँगा कि sum is equal to x plus y जो भी sum है x plus y कर वह मैं कर दूँगा उसके बाद क्या करूँगा x is equal to y जो y की value है वो x को दे दी जाए and जो sum की value है वो y को assign कर दी जाए और यह for loop यहाँ पर मैं इसको यहाँ पर और इसके बाद फिर मैं यहाँ पर करूँगा printf sum percentile d ठीक है और यहाँ पर मैं कहूँगा कि sum को आप यहाँ पर print कर दीजे ठीक है इसके बाद यह closing brace हो गया आपका for loop का और यह closing brace हो गया आपका void main function का आईए देखे किस तरह से यह program चलता है सबसे पहले x और y यहाँ पर मैंने define किये range यहाँ पर 10 किये है और मैंने यहाँ पर printing करा दी percentile d x और y that means 0 और 1 आपके यहाँ पर print हो गए अब i की value यहाँ पर 3 है 3 से हम यहाँ पर चालू करेंगे i ठीक है 3 से यहाँ पर चालू करेंगे और यहाँ पर x y और यहाँ पर sum की value हम देखेंगे कि किस तरह से change होगी ठीक है initially जो x की value यहाँ पर थी वो थी हमारी 0 और initially y की value थी वो थी हमारी 1 ठीक है sum is equal to जब i less than is equal to 10 हाँ that means true है हम यहाँ पे अंदर घुज जाएंगे sum की value is equal to x plus y that means sum की value जो यहाँ पे आएगी वो हमारी हो जाएगी 0 plus 1 that means sum की value हो जाएगी 1 ठीक है उसके बाद मैंने कहें जो y की value है वो x में assign कर दी जाए मतलब y की value 1 थी वो x में आ जाएगी now the x की जो new value होगी वो होगी 1 और जो sum की value है वो y में चली जाए that means sum यहाँ पे 1 है sum की value y में चली जाए that means y की value हो जाएगी 1 ठीक है और इसके बाद मैंने का printf sum that means sum की value जो 1 थी उसको आप printf करा दीजे that means यहाँ पे 1 print हो गया इसके बाद जब दुबारा i की value यहाँ पे increment होगी 4 होगी i की value यहाँ पे हमने की 4 4 करने पे बाद अब आप देखोगे 4 is less than 10 हाँ जी true है sum is equal to x plus y एक्स और y की value जो current latest value है one one है that means sum की value यहाँ पे हो जाएगी 2 sum की value होगी 2 ठीक है इसके बाद मैंने का जो y की value हो x को देदी जाए y की value यहाँ पे 1 थी that means यहाँ पे 1 हो गया और इस वाले statement से और y is equal to sum that means sum की value थी 2 वो देदी जाए y को तो y कोई जो new value होगी वो होगी 2 और हम नेका print if sum print if sum मतलब sum की value यहाँ पे 2 थी तो यहाँ पे मैंने 2 को print करा दिया इसके बाद loop increment होगी i plus plus that means i की value यहाँ पे 5 5 is less than condition check होगी is less than 10 हाँ जी true है तो हम यहाँ पे आएंगे इसके बाद लिका sum is equal to x plus y जो latest value होगी x plus y की वो है 1 or 2 that means sum की जो latest value आएगी वो आएगी यहाँ पे 3 यहाँ पे 3 आए यहाँ पे 3 आए यहाँ पे 3 आए यहाँ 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 लाइन एक्सेक्यूट होगी x is equal to y that means y की value जो 2 थी वो x को assign हो दी जाए तो x की जो latest value हो जाएग sum की value थी 3 उसको हम print करा देंगे तो यहाँ पे हमारा 3 print हो जाएगा तो इस तरह से अब देखरो 2 और 1 दोनों का अगर प्लस करोगे 3 इस तरह से हम फिर बनाकी series को generate कर रहे हैं एक और round देखते हैं इसके बाद फिर हम देखेंगे i की value यहाँ पे plus plus हो जाएगी that means यहाँ पे हो जाएगी 6 जब यहाँ पे 6 हो जाएगी तो 6 is less than 10 हाँ जी true है इसके बाद that means के envelope के अंदर गुसेंगे x plus y, x plus y की value हो जाएगी 2 plus 3 which is 5 तो sum की value यहाँ पे हो जाएगी 5 then y को y की value x को sign कर देए that means 3 की value यहाँ पे आ गई और इस परकार आप देख सकते हो यह जो 5 हो यहाँ पे आ जाएगा that means 5 यहाँ पे आ गया और इसके बाद हमने का print of sum, print sum की value थी 5 तो यहाँ पे 5 प्रिंट हो गया, again loop की value हो जाएगी 7, again i की value increment होगी i की value हो जाएगी 7, 7 is less than 10, sum is equal to x plus y, x plus y is 3 plus 5, sum की value नहीं value हो जाएगी 8, तो इस तरह से आप देखोगे फिवर नाकी series print होग पूरी पूरी जब तक 10 तक यह आपको चलेगा, 3 plus 5 यह पको 8 मिलेगा, then 8 plus 5 यह पको 13 मिलेगा, 13 plus 8 यह आपको 21 मिलेगा, तो इस तरह से आपकी पूरी की पूरी and so on यह आपकी चलेगी, जितनी आप range देंगे उतनी चलेगा, अगर आप 5 टर्म्स की मालेंगे तो आपको range यहां पर 5 देनी होगी, अगर आपको 15 टर्म्स की चलेगे तो आपको range यहां पर 15 करानी पड़ेगी, so this is the code of Fibonacci series and this is the program of Fibonacci series.